अब दिखाता हूं मैं आपको इस डिवाइस का जादू। थ्री टू वन, यहाँ पर आप देखेंगे लाइट्स ऑफ हो चुकी हैं। इस डिवाइस के माध्यम से आप अपने घर के सभी इक्विपमेंट्स को ऑपरेट कर सकते हैं। यह एक smart plug है जिसके माध्यम से आप अपने घर के किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को mobile phone से ऑपरेट कर सकते हैं। अगर आप घर से बाहर भी हैं तो आप वाईफाई के माध्यम से अपने घर की डिवाइसेस को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। आगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं किस तरह से आपको इस डिवाइस को यूज करना है। कुछ इस तरह की बॉक्स पैकेजिंग में आपको यह स्विच देखने मिलता है। ऊपर साइड आप देखेंगे टाटा की ब्रांडिंग दी गई है, Tata Power EZ Home. यह एक सिंगल smart switch है जो कि 16 एम्पियर का है, मतलब आप एसी को भी स्मार्टली इससे ऑपरेट कर सकते हैं। बॉक्स के राइट हैंड साइड पर अगर हम इंफॉर्मेशन को चेक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑपरेट फ्रॉम एनीवेयर, आप किसी भी लोकेशन से इसे ऑपरेट कर सकते हैं। अगर आप अपने पावर यूजेस को ट्रैक करना चाहते हैं या आप उसकी हिस्ट्री को निकालना चाहते हैं तो आप यह भी कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको टाइमर भी मिल जाता है, तो अगर आप 15 मिनट किसी पर्टिकुलर डिवाइस को यूज़ करना चाहते हैं और फिर से ऑफ करना चाहते हैं तो आप यह भी कर सकते हैं। और सबसे मेजर और इम्पोर्टेंट जो फीचर है वह है इसका गूगल असिस्टेंट और अलेक्सा। तो यह गूगल असिस्टेंट और अलेक्सा के साथ भी काम करता है। बैक में कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है, बट अभी हम इसे ओपन करते हैं और चेक करते हैं बॉक्स कंटेंट। यहाँ पर आपको एक यूजर मैनुअल मिल जाता है और इसके बाद फाइनली यहाँ पर आपको मिल जाता है यह स्विच। यहाँ पर आप देख सकते हैं लुकिंग वाइज आपको सिर्फ और सिर्फ एक बटन देखने मिल जाती है और ऊपर साइड आपको एक वाईफाई का साइन देखने मिल रहा है। यह यूनिवर्सल सॉकेट पर है तो आप अपने घर में आसानी से इसे इंस्टॉल भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको फुल प्रोसेस बताने वाला हूँ किस तरह से आपको इसे इंस्टॉल करना है, यूज़ करना है, मोबाइल से कैसे आप कनेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने इस डिवाइस को लिया हुआ है। यहाँ पर टेस्टिंग के लिए हमने एक सॉकेट को भी लिया हुआ है, कुछ यहाँ पर हमने वायर को लिया है ताकि हम इसका कनेक्शन कर सकें, और यहाँ पर हमने प्लग में लगा के कुछ और वायर को यहाँ पर लिया हुआ है। देखिए कनेक्शन की जो प्रोसेस है वह बहुत ही ज़्यादा आसान है। अगर आप स्विच के पीछे साइड देखेंगे तो यहाँ पर आपको तीन पोर्ट दिखाई देंगे। सबसे पहला है एन, दूसरा है एल और तीसरा है एल वन। तो एन और एल जो हमारे पोर्ट होते हैं यह हमारी मेन लाइन होती है जहां पर आपको न्यूट्रल और फेस जो पॉइंट है वह आपको लगाने होते हैं कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे बीच में हमने फेस को ऐड किया है जो कि हमारा रेड वायर है, जो कि एल में हमने ऐड किया है। साइड में हमने न्यूट्रल को ऐड किया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह से हमने इसे ऐड कर दिया है। एक बार हम इसे बोर्ड में लगाकर चेक भी कर लेते हैं कि प्रॉपर तरीके से यह काम कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पर हमने इसे बोर्ड में लगाया और आप देखेंगे कि वाईफाई में ऊपर लाइट ब्लिंक हो रही है और नीचे भी आपको ब्लू कलर की एलईडी दिखाई दे रही है। मतलब यहाँ तक हमारा प्रोसेस सही है। यहाँ पर आप देखेंगे टेस्टर के माध्यम से हमने करंट को भी चेक किया है, प्रॉपर तरीके से यहाँ पर करंट आ रहा है। अब चलेंगे हम अपने सॉकेट की तरफ और सॉकेट में भी हम कनेक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने स्मॉल वायर को यूज़ किया है। नॉर्मली आपको वायर को अटैच करना है इस सॉकेट के साथ और यहाँ पर आपको ऐड करना है एन और एल वन में। देखिए यहाँ पर हमारा जो तीसरा स्लॉट था जो कि एल वन स्लॉट था, जो कि आउटपुट का स्लॉट था, तो यहाँ पर आपको एक वायर को इंसर्ट करना है।
जो हमारे फीमेल सॉकेट की वायर होगी उसको आपको यहाँ पर इंसर्ट करना है और जो दूसरी हमारी वायर होगी उसको आपको एन में ऐड करना है। तो पहली बार हमारी एल वन में जाएगी और दूसरी हमारी एन में जाएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे यह बहुत ही बेसिक सा स्ट्रक्चर था जो कि अब कंप्लीट हो चुका है। अब हम टेस्टिंग भी कर लेते हैं कि प्रॉपर तरीके से हमने जो कनेक्शन किए हैं वह काम कर रहे हैं या नहीं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने एक फ़ैन को ऐड किया हुआ है और अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि जो पावर है वह ऑफ है। यह आप पता कैसे लगाएंगे, जो हमारी पावर बटन है उसके ऊपर भी आपको इंडिकेटर देखने मिल जाते हैं। वाईफाई का मोड हमारा इनेबल है तो आगे हम वाईफाई में भी सीखेंगे, बट अभी हम डायरेक्ट बटन के माध्यम से इसे ऑन करते हैं। जैसे ही हमने इस बटन को टच किया तो यहाँ पर हमारा फैन ऑन हो चुका है और जो लाइट है वह भी आपको ऑन दिखाई देती है। अगर आप इसे ऑफ करना चाहते हैं ठीक उसी तरह से आपको टच करना होगा। टच तो हम नहीं बोलेंगे, आपको हल्का सा प्रेस करना होगा। यहाँ पर हम एनर्जी मीटर को भी यूज़ करके देख लेते हैं, आरजीबी लाइट को भी हम यहाँ पर यूज़ करके देख लेते हैं। तो यह तो था इस वीडियो का पहला पार्ट कि आप मैन्युअली इसे ऑपरेट कर सकते हैं अगर आप इसे स्मार्टफोन से ऑपरेट करना नहीं चाहते हैं। बट अगर आप इसे स्मार्टफोन से ऑपरेट करना चाहते हैं और रिमोटली आप किसी भी लोकेशन से अपने घर के इक्विपमेंट को ऑन करना चाहते हैं, चाहे वह फ्रिज हो, एसी हो, वॉशिंग मशीन हो या फिर मल्टीपल गैजेट्स भी हो सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपनी यूज़र मैनुअल को निकालना है, क्योंकि वहाँ पर एक क्यूआर कोड है। उस क्यूआर कोड को आपको अपने mobile phone से स्कैन करना है। जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो आप पहुंच जाते हैं सीधा टाटा पावर के ऐप पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं Tata Power EZ Home के नाम से यह ऐप है जो कि एंड्रॉयड और आईओएस दोनों ही डिवाइस पर अवेलेबल है। आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर एक बेसिक रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है जहाँ पर आपको ईमेल एड्रेस डालकर इसे साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद फिर आपको करना होता है अपनी डिवाइस को ऐड। डिवाइस को ऐड करने के लिए आपको ऐड स्मार्ट डिवाइस पर जाना है। अब देखिए टाटा के मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, तो यहाँ पर हम स्विच को ऐड करने वाले हैं, तो आपको सीधा स्विच पर क्लिक करना है। स्विच में भी आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है wifi switch. तो हमने wifi switch को सिलेक्ट किया। सबसे पहले तो आपसे वाईफाई कनेक्टिविटी के बारे में पूछता है, तो अगर आपके पास वाईफाई है तो आप वाईफाई यहाँ पर दे सकते हैं, अदरवाइज दूसरा ऑप्शन भी है। तो अभी यहाँ पर हम वाईफाई ऐड कर देते हैं। हमने एस एस I D और पासवर्ड को यहाँ पर दे दिया है। इसके बाद सीधा आपको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे तो यह आपको बताता है कि आपकी जो डिवाइस है वहाँ पर ब्लू एलईडी ब्लिंक हो रही है या नहीं। तो आपको डिवाइस में पावर लगाकर देखना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि यह ब्लू एलईडी ब्लिंक हो रही है। सीधा आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कनेक्टिंग की प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है और यह वाईफाई से हमारी डिवाइस कनेक्ट हो रही है। अब देखिए दूसरा ऑप्शन भी है कि अगर आप इसे वाईफाई से कनेक्ट करना नहीं चाहते हैं तो वाईफाई से आप इसे कनेक्ट करेंगे जब आप किसी भी लोकेशन से इसे ऑपरेट करना चाहते हैं। बट अगर आपके पास घर में वाईफाई नहीं है, आप एक कमरे में हैं और रिमोटली अपने फ़ोन से करना चाहते हैं, तो फिर आप लोकल एरिया नेटवर्क पर भी काम कर सकते हैं।
जैसे ही आप अपने मोबाइल के वाईफाई पर जाएंगे तो वहां पर आप देखेंगे कि टाटा स्विच के नाम से आपको एक वाईफाई शो हो रहा है, आपको सीधा इस पर कनेक्ट करना है। जैसे ही आप इस पर कनेक्ट करेंगे तो आप फिर लोकली ऐड हो जाते हैं इस पर्टिकुलर डिवाइस से। यहाँ पर आपको इंटरनेट की भी रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि फाइनली हमने इसे ऐड किया है। अब आप डिवाइस को देखिए, यहाँ पर हमारी डिवाइस ऑन है। हम मोबाइल से इसे ऑफ करते हैं। मोबाइल से ऑफ करने के लिए सीधा आपको टच करना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि अब ब्लू एलईडी ऑफ हो चुकी है। अब हम फिर से इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ब्लू एलईडी ऑन हो चुकी है, मतलब हमारी डिवाइस अब ऑन हो चुकी है। यहाँ पर आप देखेंगे हमने बैकग्राउंड में अपनी एलईडी को इस डिवाइस के साथ ऐड किया है। हम इसे सबसे पहले करेंगे ऑफ, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी बैकग्राउंड की एलईडी ऑफ हो चुकी है और हमने फिर इसे अगेन ऑन भी किया है। तो यह पर्सनली मुझे बहुत ही बेहतरीन डिवाइस लगा है। एक छोटी सी डिवाइस है जो कि आपके घर को स्मार्ट बना सकती है। आप एसी जैसे हैवी लोड भी इस डिवाइस पर दे सकते हैं क्योंकि 16 एम्पियर का ये सॉकेट है। अगर आप डिटेल में इस डिवाइस के बारे में चेक करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक दिया हुआ है, जहां से आप इसे डिटेल में चेक भी कर सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर new हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyber Baba.